आज का ये वीडियो वाइल Loops पर डेडिकेट होने वाला है। हम लोग बेसिक से देखेंगे वाइल लूप क्या होता है और उसके बाद हम लोग समझेंगे कि do while loop जो कि एक वेरिएंट होता है वाइल लूप का, वो किस तरह से काम करता है। Do while loop को हम लोग तब इस्तेमाल करते हैं जब हमको लूप बॉडी को कम से कम एक बार एग्जीक्यूट करना होता है, और हम सेफली ये बात कह सकते हैं कि do while loop एक ऐसे प्रकार का वाइल लूप है जो कि कम से कम एक बार एग्जीक्यूट होता है। अब चलेंगे हम लोग कंप्यूटर स्क्रीन में वाइल लूप के सिंटेक्स को देखेंगे, कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और उसके बाद फिर do while loop के सिंटेक्स को देखेंगे। Let's get started.
आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वाइल Loops के बारे में और आप लोग को बताऊंगा वाइल Loops कैसे काम करते हैं, फॉर लूप से किस तरह अलग है और क्यों वाइल Loops को आप लोग इस्तेमाल करना चाहोगे। तो वाइल लूप बेसिकली क्या करते हैं कि एक कंडीशन के आधार पर आपका एक कोड को एग्जीक्यूट कराते हैं। तो अगर मैं वाइल लूप को यहाँ पर आपको दिखाऊँ तो देखो सिंटेक्स वाइल लूप का कुछ इस प्रकार से दिखता है। वाइल कंडीशन, अगर कंडीशन ट्रू है तो कोड एग्जीक्यूट होता है, वरना कोड एग्जीक्यूट नहीं होता है और ये चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है। एक नोट लिखा हुआ है मैंने यहाँ पर, if the condition never becomes false, loop will never end and this might crash the runtime. जो आपके JavaScript का रन टाइम है उसको क्रैश कर सकती है ये चीज़, ठीक है। तो आप लोग को जो है यहाँ पर इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना है। अब सबसे पहले एक एग्जांपल दूंगा आप लोगों को वाइल लूप का, ताकि समझ में आएगी यार मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। मान लो मेरे पास एक, अम, प्रॉम्प्ट है और मैं कहता हूँ कि enter the value of n, ठीक है, और यहाँ पर मैं n is equal to as always number dot parse int करता हूँ और n करता हूँ। यहाँ पर भी ऑब्वियसली मैं n लिखूँगा। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर लिखूँगा वाइल और मैं यहाँ पर लिखता हूँ i is less than n और यहाँ पर लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग n और i plus plus. And obviously मुझे यहाँ पर let i is equal to zero लिखना पड़ेगा i को इनिशियलाइज करने के लिए। अब देखो इस प्रोग्राम में हो क्या रहा है। सबसे पहले यहाँ तक तो मैं क्या कर रहा हूँ कि n की वैल्यू को यूज़र से मांग रहा हूँ। यूज़र ने n की वैल्यू को डाल दिया, मैंने उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर दिया। इसके बाद मैंने कहा कि i की वैल्यू को ज़ीरो कर दो, एक वेरिएबल बनाओ i और उसकी वैल्यू को ज़ीरो कर दो, ठीक है, ये भी मैंने कर दिया। अब ये करने के बाद क्या होगा, i की वैल्यू जब तक n से छोटी है, क्या ज़ीरो n से छोटा है? मान लो मैंने दस एंटर किया, हाँ ज़ीरो n से छोटा है तो i की वैल्यू प्रिंट करूँगा, not n, मैं i की वैल्यू प्रिंट करूँगा तो ज़ीरो प्रिंट हो जाएगा। फिर मैं i की वैल्यू को वन कर दूंगा, फिर इसके बाद वन प्रिंट हो जाएगा, two three four and so on. Let's see this works और नॉट, ठीक है। तो यहाँ पर देखो n की वैल्यू मान लो मैंने तीन डाली तो ज़ीरो वन और टू प्रिंट हो गया। ये लूप किस तरह से काम कर रहा है इसको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो i की वैल्यू ज़ीरो थी तो ये कंडीशन ट्रू हुई, जिसकी वजह से ये लूप की बॉडी एग्जीक्यूट होगी, जिसकी वजह से console dot log i print होगा, जिसकी वजह से ज़ीरो प्रिंट होगा, और उसके बाद आई प्लस प्लस होने की वजह से आई की वैल्यू वन हो जाएगी। क्या one is less than n? क्या one is less than three? Yes that's true, one is less than three. तो console dot log i print होगा, यानी कि वन प्रिंट हो जाएगा।
आई की वैल्यू अब टू हो जाएगी। क्या two less than three? Yes that's true, two भी प्रिंट हो जाएगा। आई की वैल्यू थ्री हो जाएगी। क्या three less than three? No, three is not less than three, three less than three is false. और अगर आप लोग कंफ्यूज हैं या चेक करना चाहते हैं इस चीज़ को तो आ जाओ यार कंसोल में और लिख कर देखो four less than four, three less than three, आपको पता चल जाएगा यहाँ पर कि three less than three false है। क्या three is less than equal to three? Yes, that will be true. ठीक है, तो ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। ठीक है, तो ये चीज़ तो हमें पता चल गई। तो वाइल लूप बहुत ही बेसिक सा लूप है, बस एग्जीक्यूट होने का तरीका अलग है। ठीक है, फॉर लूप में क्या था, तीन स्टेटमेंट्स थे, तीनों स्टेटमेंट्स का अपना अपना अलग अलग काम था। वाइल लूप के अंदर क्या है, वाइल लूप के अंदर बहुत ही सिंपल सी चीज़ है कि आप लोग को एक कंडीशन इवैल्यूएट करनी होती है, वो ट्रू है तो वाइल लूप के अंदर जाएगा और अगर ट्रू नहीं है तो वाइल लूप के अंदर नहीं जाएगा। अब एक चीज़ करके दिखाता हूँ आप लोग को, अगर, अगर आई प्लस प्लस में नहीं लगाऊँ तो क्या होगा। तो मैंने कभी Repl को क्रैश करने की कोशिश नहीं किया, बट मैं करके देखता हूँ क्या होता है। तो मैंने इसको चला दिया, मैं क्या करूँगा यहाँ पर थ्री लिख दूँगा और ज़ीरो प्रिंट होता रहेगा, होता रहेगा, होता रहेगा। या नज़र मारो सी पी यू का यूजेज जो है वो बढ़ रहा है, काफ़ी बड़ा था। ठीक है, क्या ये प्रोग्राम चलता रहेगा? I don't know. तो यहाँ पर देखो zero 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 zero, इसको मैं यहाँ पर स्टॉप करना चाहता हूँ। ऑब्वियसली मैं इस प्रोग्राम को स्टॉप करूँगा क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है यार। ठीक है, तो आपका रन टाइम क्रैश भी हो सकता है। अगर आप लोग ब्राउज़र की टैब पे ही काम करोगे तो टैब आपकी रिस्पॉन्स करना बंद कर देगी, करके भी मत देखना क्या फ़ायदा, बट हमें ख़तरों के खिलाड़ी तो करेंगे अभी। ठीक है, बस ये वीडियो जो है बन रहा है वो उस, उसको तो कुछ नहीं होगा, वैसे उसको कुछ नहीं होना चाहिए क्योंकि उसको क्यों ही होगा कुछ। ठीक है, तो यहाँ पर देखो N is dot define, no problems, N को हार्ड कोड कर देंगे, एन को मैं यहाँ पर टेन कर दूंगा और यहाँ पर मैं, मैं एक काम करूँगा, आई प्लस प्लस तो करूँगा मैं, लेकिन यहाँ पर वाइल ट्रू लिख दूंगा तो ये चलता ही रहेगा। तो ये देखो नंबर बढ़ता जा रहा है, प्रिंट होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, प्रिंट होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, प्रिंट होता जा रहा है। और आप देखो आपकी कंप्यूटर स्क्रीन में ये एक टाइम के बाद हैंग हो गया है और, और sixty percent C P U usage और जो क्रोम है वो काफ़ी हद तक मेमोरी खा रही है और ये मेमोरी यूजेज बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। आप देख सकते हो अपनी कंप्यूटर स्क्रीन में सीपीयू खा रही है पचास परसेंट, गूगल क्रोम मेरा पचास परसेंट राइजन नाइन लगा हुआ है इस पर, मजाक नहीं है भाई, मजाक नहीं है, राइजन नाइन लगा हुआ है। देखो कहाँ पे लिख कर आता है, कहीं तो लिख कर आता है यार सीपीयू, हाँ ये देखो राइजन नाइन लगा हुआ है, मजाक नहीं है। देख रहे हो आप। उसके बाद भी अब देखो यहाँ पर पावर यूजेज वेरी हाई, देख रहे हो आप लोग, ओ भाई देख रहे हो ग्यारह, ग्यारह जी बी मेमोरी यूज़ हो गई।
ओ ओ ओ ओ, इसको बंद करना होगा, इसको बंद करना होगा, इसको बंद करना होगा दोस्तों, वरना अब मैं इसको बंद कैसे करूँ यार। सच्ची में बहुत दुविधा में आ चुका हूँ, मेरा वीडियो रिकॉर्डिंग चल रही है और मैं इस टैब को बंद नहीं कर पा रहा हूँ। लो, रिस्पॉन्स देना ही बंद हो गया। वाह, देखा आपने, बंद हो गया browser।
A few moments later.
तो यार पता नहीं क्या हुआ, अभी मेरे कंप्यूटर में वार्निंग वगैरह आने लग गई और मुझे अपना कंप्यूटर रीस्टार्ट भी करना पड़ गया। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये कह रहा है Chrome didn't shut down correctly, restore कर देता हूँ सारी टैब्स को। शायद मुझे सर्कस नहीं करना चाहिए था जो मैंने सर्कस करके आपको दिखाया, आप लोग मत करना अपने कंप्यूटर में, ठीक है। मेरे कंप्यूटर के इतने अच्छे कॉन्फ़िगरेशन होने के बावजूद भी मेरे कंप्यूटर में दुविधाएँ आने लग गई। मतलब कुछ ऐसा ख़राब वराब नहीं हुआ, बट समझ लो ना, नहीं करना चाहिए सर्कस, सर्कस अच्छा नहीं है, ठीक है। सब लोग कमेंट में लिख दो सर्कस अच्छा नहीं है, ठीक है, लिख दो सब लोग कमेंट में, यूट्यूब के कमेंट में लिखना ये चीज़। चलो यार हम लोग आ जाते हैं यहाँ पर वाइल लूप में। वाइल लूप से हमने अपना कंप्यूटर तो क्रैश अभी कर ही लिया, आप लोगों ने देखा ही। एक सैम्पल प्रोग्राम मैंने तो लिख के दिखाई दिया वाइल लूप से, आप भी लिख लेना, ठीक है। और यहाँ पर आई प्लस प्लस को यार मैं अनकमेंट कर देता हूँ, कोई भी Repl चलाएगा तो मुझे बुरा भला कहेगा, ठीक है, मैं नहीं चाहता ऐसा हो, ठीक है। तो वाइल लूप कुछ इस तरह से काम करता है। अब do while loop क्या होता है, देखो do while loop ना एक वाइल लूप का वेरिएंट होता है और बहुत ही सिंपल सी चीज़ें आप लोग को दिखाता हूँ। जिस तरह से वाइल लूप होता है उसी तरह से do while loop होता है। तो ये वाइल लूप है मेरा, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ वाइल लूप और डब्लू को स्मॉल ही कर देता हूँ यार, ठीक है। और ये क्या होगा हमारा do while loop होगा। मैं इसको यहाँ पर रेप्लिकेट कर लेता हूँ। मैंने दबाया ऑल्ट शिफ्ट और डाउन एरो की, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर इसको कमेंट आउट कर दूंगा कुछ इस तरह से, और यहाँ पर क्या करूँगा, सॉरी मैं इसको कुछ इस तरह से करूँगा ताकि कमेंट आउट हो जाए। और यहाँ पर आप देखो n is equal to enter the value of n number dot pass return. अब मैं क्या करूँगा, do while loop किस तरह से काम करता है ये आप लोग को दिखाता हूँ। Do while loop कुछ इस तरह से काम करता है कि जो वाइल होता है ना वो यहाँ पर आता है और डू यहाँ पर आता है, ठीक है। तो बेसिकली मैं ये कह रहा हूँ कि ये काम करो जब तक I is less than N. अब देखो डिफरेंस क्या है वाइल लूप और do while loop में, एग्जैक्टली सेम चीज़ है, बस क्या होगा जब पहली बार एग्जीक्यूट हो रहा होगा ये चीज़, तब क्या होगा कि इस ये एग्जीक्यूट हो ही जाएगी क्योंकि कंडीशन चेक ही नहीं हो रहा है। पहले ब्लॉक रन होता है फिर कंडीशन चेक होती है, ब्लॉक रन होता है फिर कंडीशन चेक होती है, ब्लॉक रन होता है फिर कंडीशन चेक होती है। वाइल लूप में क्या होता है, पहले कंडीशन चेक होती है फिर ब्लॉक रन होता है, कंडीशन ट्रू है तो ब्लॉक रन होता है वरना नहीं होता है, फिर कंडीशन चेक होती है ब्लॉक रन होता है, कंडीशन ट्रू है तो ब्लॉक रन होता है वरना नहीं होता है। Do while loop में क्या होता है, पहले तो ब्लॉक रन होगा ही होगा, फिर कंडीशन चेक होगी, अगर ट्रू है तो फिर से ब्लॉक रन होगा। तो एक बार कम से कम एग्जीक्यूट जरूर होता है do while loop. तो अगर मैं इसको चलाऊँ अभी और enter the value of n में थ्री करूँ तो जीरो वन टू आ रहा है। अब आप कहोगे यार ये तो सेम चीज़ है, चल क्या रहा है ये। तो देखो यार do while loop एक ऐसा वाइल लूप होता है जो कम से कम एक बार एग्जीक्यूट होता है, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो I is equal to zero यहाँ पर लिखा मैंने, कंसोल डॉट लॉग आई लिखा, I plus plus while I less than n, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर I is equal to ten कर दूँ और फिर मैं यहाँ पर इसको रन करके जो एन की वैल्यू है वो टू कर दूँ, एंटर मारूँ तो एक बार टेन प्रिंट होगा ही होगा, क्योंकि क्या हो रहा है कि पहले एग्जीक्यूट हो रहा है फिर कंडीशन इवैल्यूएट हो रही है। अब कंडीशन तो फॉल्स हो जाएगी आई लेस देन एन, क्योंकि ten less than two false हो जाएगा, बट एक बार मेरा लूप जो है वो एग्जीक्यूट हो गया, क्योंकि पहले एग्जीक्यूट होता है फिर कंडीशन चेक होती है। कंडीशन ट्रू है तो फिर एग्जीक्यूट होगा, फिर कंडीशन चेक होगी, कंडीशन ट्रू है तो फिर एग्जीक्यूट होगा, and so on and so on, ठीक है। तो इस तरह से चलती है ये चीज़। तो मैंने यहाँ पर ये बात लिखी हुई है और बहुत ही सिंपल सी बात लिखी है वाइल लूप के इस वेरिएंट के बारे में कि डू वाइल लूप एक ऐसा प्रकार का वाइल लूप होता है जो कि कम से कम एक बार एग्जीक्यूट होता है, ठीक है, कम से कम एक बार एग्जीक्यूट होता है। अब आप लोगों को क्या करना है, सैम्पल प्रोग्राम लिखना है while loop, do while loop को डेमोन्स्ट्रेट करते हुए, ठीक है, वो आप लोग कर लो। और ये ये प्रोग्राम जो है मुझे आप लोग दिखाना Replit के कमेंट सेक्शन में, ठीक है, Replit के कमेंट सेक्शन में ना। सो यार that was about this video, thank you so much guys for watching this video. अगर आप लोगों ने अभी तक Playlist एक्सेस नहीं करी JavaScript की तो यहाँ क्लिक करके इसको बुकमार्क करें, यहाँ क्लिक करके इसको सेव करें। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.